दोस्तो यूपी स्टेट मेडिकल फैकल्टी की मेरिट लिस्ट आ चुकी है मनलब आपकी जो रैंक है वो आपको पता चल चुकी है कि कितनी रैंक है अब बहुत सारे बच्चों का सपना होगा किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्स्टी लखनो अर्थात केजी एम्यू में सेलेक्शन हो जाए तो हम इस वीडियो में केजी एम्यू की कट आफ के बारे में बात करेंगे कि आपकी कितनी रैंक होनी चाहिए जिससे आपको केजी एम्यू मिल जाए इस वीडियो को लाश्ट तक वाज करना मैं कटेगरी वाइज बताऊंगा जेनरल ओबी सी एसी और पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और मैंने टेलिग्राम गुरूप का लिंक भी डिस्क्रिशन में दे रखा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी को बता दू मैं खुद के जी एम्यू का स्टूडेंट हूं ठीक है और अभी आपका 2022 और 2023 का यह सेशन चल रहा है जिसमें आप लोग एडिमिशन लोगे और मैंने 2021 के सेशन में ही एडिमिशन लिया हूं और OT का कोर्स कर रहा हूं और मेरी जो रैंक थी जैसे आपकी रैंक आई है वैसे मेरा सीरियल नंबर था 10,000 ठीक है अब आप लोग सोच कम कट आफ गया था तो उसमें काफी बच्चों को केजी एमिउ मिल गया था जिनकी रैंक बहुत ज्यादा थी 14-15,000 या 19,000 यह भी आप समझ सकते हो थी तब भी केजी एमिउ के लिए वो इलिजिबल थे लास्ट राउंड में ठीक है तो चलिए हम आपको बता दें कि कितनी कट आफ होनी चाहिए तो फर्ष्ट राउंड में अभी जो लास्ट एयर एड्मिशन हुआ है उसमें जनरल की अगर हम बात करें किये जी एमिउ के लिए तो जनरल का सोला सो से लेके अठारा सो मैं जनरल की बात कर रहा हूं अगर इतनी है तो फर्ष्ट राउंड में कोई कोई कोर्स एलाट हो सकता है अगर आप यह सोचते हो कि नहीं मुझे यही कोर्स चाहिए तो थोड़ा चांसेच कम है लेकिन अगर आप सारे कोर्स डालोगे प्रिफरेंस में तो कोई न कोई हैंडर परसंट एलाट हो सकता है कनफर्म है दोस्तों उसके बाद OBC की मैं बात करू तो OBC का भी 2400 दोस्तों यह बिल्कुल रियल कट ओफ है और यह लाश्ट यर एलाट हुआ था मैं वही बता रहा हूं मेरे खुद मेरा खुद दोस्त जिसकी 2400 सीरियल नंबर था उसे फर्स्ट राउन में ही एक सरे मिला था ठीक है OBC कटेगरी से उसको फर्स्ट राउन में मिला था तो आप लोग खुद सोच लो कि आपको भी मिल सकता है कोई ना कोई कोर्स अगर आपकी कितनी रैंक है अब ना मिले वो बात अलग के और ऐसी कटेगरी में ऐसी कटेगरी में आप 2500 मान लो 2500 और 2600 अगर है तो केजी एम्यू फर्स्ट राउन में इलाट हो सकता है और पी एच सोरी पहले EWS की बात करते हैं तो EWS भी अगर 2400 रैंक तक है ठीके तो EWS वालों को भी केजी एम्यू मिल सकता है ये पिछले साल की कट आफ है दोस्तो इस साल मिले ना मिले वो बात अलग के लेकिन पिछले साल मिला है इसलिए मैं बता रहो जैसे मेरा दोस्त OBC क जादा ही रैंक थी फ़र्ष्ट राउंड में ही उसे एक सेरे मिल गया था उसके बाद उसने ट्रांसफर ले लिया था कार्डियो में ठीक है कार्डियो में सिकन राउंड में उसने ट्रांसफर ले लिया था और वो अब कार्डियो ही कर रहा है तो अगर OBC से कोई है तो 2400 रै प्रीडम फाइटर और एस्टी इन लोगों की रैंक अगर छे हजार साथ हजार आठ हजार तक भी तो आराम से केजी मिउं मिलेगा आखे बंद करके लोग करना इससे उपर वाले बच्चों को भी केजी मिल जाएगा जो एकसार में फ्रीडम फाइटर और पीएस से होंगे ठी से तो यह थी फर्स्ट राउंड की फर्स्ट राउंड में इतनी रैंक है तो आपको केजी मिल सकता है अब हर कोर्स के लिए कट ओफ अलग अलग होती है यह भी आप याद रखना क्योंकि दोस्तों क्या है ना कि मैंने बोला ना कि फर्स्ट राउंड में एकसरे मिला राडियो मिला इस तरीके से हर कोर्स की कट ओफ अलग होती है तो आप सारे कोर्स प्रिफरेंस में डालोगे तो हो सकता है कोई न कोई मिल जाए तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में